हेलो स्टुडेंज आज आयू पैक ओफ अमाइड्स दिखते हैं अमाइड्स क्या होता है अमाइड्स जिसमें एस्ट का ही वह पार्ट है जैसे हम लोग ने लास्ट टाइम दिखा था अभी अमाइड्स लैक इस तरह से दिखता है CH3 C double bond O NH2 यहां पे है अमाइड्स से रिप्लेस होता है hydroxy group तो इसका जो common नेम है या आयू पैक नेम में ही हम लोग ऐसे देखेंगे कि इसमें दो दो है कार्बन्स तो यह हो गए इथे ना माइल्ड अलके ना माइल्ड ऐसे लगेगा इसको ओके तो अभी एक एक अग्जाम्पल लेते हैं यहां पे सेम जो भी functional group हमारा involved है यहां पे अगर देखोगे तो यह माइल्ड है C double bond हो है और NH2 है तो जो भी है उसको numbering पहले आनी चाहिए सो 1, 2, 3 और 4 तो यहां पे नाम आएगा 3-methyl-butanamide और एक देखते हैं ऐसे भी दिया जाता है कि वो जो amine है amide वाला group वो भी substitute हुआ है तो इस ऐसे case में इसको बोलते हैं N-methyl तो इसमें इसका नाम हुआ यह numbering तो है ही तो इसका नाम हुआ N-methyl-butanamide नेक्स्ट एक्जाम्बल देखते हैं यहां पे यहां पे भी methyl अभी इसकी अगर chain हम लोग करते हैं तो यह 1 यह 2 यह 3 तो टू पोजेशन पे भी methyl है और N पे भी methyl है ओके तो यहां पे नाम ऐसे होगा N-methyl-2-methyl ऐसे नहीं होगा यहां पे N-2-dimethyl-propanamide next अगर दो ग्रूप रहते हैं तो ठीक है अभी यहां पे numbering देने के time पे 1-2-3-4-5-6 right so 1-6-hexenamide बट यहां पे क्या होगा गल्ती क्या हुई है hexenamide नहीं हाएगा so this will be 1-6-hexen-diamide okay next हम लोग देखते है are you pack of amines amines में there are three types primary secondary and tertiary जिसमें एक alkyl group लगा हो इसमें दो alkyl groups होते हैं इसमें तीन alkyl groups होते हैं ठी है पहला example लेते हैं लोग इसको हम लोग बोलेंगे methenamine एकी alkyl group है तो यह primary so methenamine okay दूसरा एक example है यहाँ पे हम लोग consider करेंगे one, two, three यह वाला chain और जिसका और two को amine group attached है तो इसका नाम हुआ two propanamine okay अभी अगर secondary amine का देखना है secondary amine का देख रहे हैं हम लोग उसका naming तो देखते हैं यहाँ पे जैसे amide में था तो यहाँ पे होगा इसका नाम N-methyl N-methyl E-thenamine next तो अभी अहाँ पे CH3 है अभी हमें देखना है longest chain जिसमें amine group involved होना चाहिए तो numbering हमें वहाँ से ही करनी चाहिए क्योंकि यहाँ पे इसको lowest number आएगा so 3,4,5 यहाँ से करेंगे तो 1,2,3,4 4 number आएगा so यह possible नहीं है so हम लोग यहाँ से ही numbering करेंगे तो अभी इसमें नाम ऐसे होगा 4-methyl 4-methyl either you can write down 2-pentenamide यहाँ sorry there shouldn't be hyphen 4-methyl 10-penten 2-amide 2-pentenamide कुछ भी लिख सकते हैं so next okay so यहाँ पर यहाँ पर जो देखेंगे यहाँ पर N पो दो ग्रूप्स लगे हैं methyl भी है और ethyl भी है तो यहाँ पर अल्फाबेटिकली जाएंगे N-ethyl N-methyl यह नम्मरींगे 1,2,3,4 butanamide विसमें यहाँ भी हम लोग वही करेंगे N-ethyl N-ethyl right cyclopenten namine याँ ग्यान जी एता ठी जहाँ and lastly अगर दो amines रहेंगे तो कैसे होगा यहाँ पर numbering करेंगे 1,2,3,4,5,6 यहाँ पर होगा पायोरिटी डिसाइड करनी पड़ेगी, वो हिसाब से हमें उस पर काम करना पड़ेगा, तो इसलिए हमें, हम लोग इससे स्टार्ट करेंगे, ओके, तो आई होब यू लाइक दिस वीडियो, अगर लाइक कर रहे हो, तो उसको सब्सक्राइब करो, शेर करो, थांक यू.